तो आज मेरे पास हैमर की तरफ से आने वाली एस प्लस स्मार्ट वॉच, और हो सकता है आप में से बहुत कम लोगों ने हैमर का नाम सुना हो, तो इसीलिए इस प्रोडक्ट को देखते हैं ये कैसा प्रोडक्ट है, उसकी जो क्वालिटी है वो कैसी है। अगर आप एक स्मार्ट वॉच लेने की सोच रहे हैं तो इसको भी देख लीजिए, ये काफ़ी डिफरेंट वॉच है सभी से और बजट रेंज में आती है। बॉक्स के अंदर हमें मिल जाती है वॉच, इसका एक बैंड मिलता है और हमें यहाँ पे मिल जाता है चार्जर, इसके इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं और एक वारंटी कार्ड भी हमें इसके अंदर मिल जाता है। और मैंने प्राइजेस चेक करे थे, इस ब्रांड में आपको बजट रेंज में काफ़ी अच्छी स्मार्ट वॉच मिली है जिनमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं, बाकी वो अभी चेक करते हैं। तो ये जो इसके अंदर हमें बैंड मिलता है इसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। उसके बाद जो हमें मिल जाता है एक चार्जर, जो मेन चीज़ है, यानी कि इसके अंदर वॉच को रख के हमारा जो वॉच है वो अब चार्ज होना स्टार्ट हो जाती है। तो इन सबको करते हैं साइड, बात करते हैं इस मेन स्मार्ट वॉच की जिसके ऊपर अभी हैमर का लोगो लगा हुआ है। तो मैं इसके बैंड वैंड मैंने सब कुछ लगा लिया है, तो मैं इसका जो स्टिकर है पहले उसे रिमूव करता हूँ। तो ये है इस वॉच का लुक, और लुक इसका मुझे काफ़ी अच्छा लगा, और अच्छा इसलिए भी लगा क्योंकि ये वॉच है राउंड शेप में। जो राउंड शेप वाली वॉच है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, काफ़ी डिफरेंट है। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, बहुत ही ऑसम है। पीछे हमें सेंसर मिल जाते हैं, लेफ्ट साइड में यहाँ पे एक स्पीकर दिया हुआ है, इसके अंदर इनबिल्ट स्पीकर हमें इस वॉच के अंदर दिया हुआ है। राइट साइड में पावर बटन मिल जाता है, एक स्क्रॉल बटन मिल जाता है और एक माइक भी इसके अंदर दिया हुआ है। तो लुक तो भाई इसका बहुत ज़्यादा बढ़िया लगा। तो करते हैं इस वॉच को अब ऑन। इसका जो पावर बटन है उसको पाँच सेकंड तक दबा के रखेंगे तो इसका फर्स्ट बूट हो जाएगा। मैंने इस वॉच को अभी तक ऑन नहीं किया था, अब ये ऑन हुई है और ये इसका फेस है जो अभी बूट करते साथ ही पहला आया है। और जो ब्राइटनेस है वो मुझे थोड़ी सी ज़्यादा ही लग रही है, मतलब अगर कैमरे में देखो तो ब्राइटनेस थोड़ी सी ओवर ही लग रही है। तो ब्राइटनेस तो इसका मतलब ठीक है। और टच रिस्पॉन्स जैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ ना, टच रिस्पॉन्स भी बहुत ही सही लग रहा है अभी। तो ब्राइटनेस पहले मैं कम करता हूँ उसको, इसमें हमें ब्राइटनेस इस तरह से एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलता है, फुल पर थी ये बिल्कुल, मैंने इसको भी ब्राइटनेस कम कर दिया, अब एकदम परफेक्ट लग रहा है। और ग्रिड स्टाइल तो मिलता ही है, तो इसको मैं लिस्ट स्टाइल पे कर देता हूँ क्योंकि लिस्ट वाला जो है वो बढ़िया है, उसमें ऐप्स को फाइंड करना भी आसान हो जाता है और वो बढ़िया लगता है। देखिए अब यहाँ पे जो सारे ऐप्स हैं वो लिस्ट के उसमें आ रहे हैं, तो इसमें ढूंढना आसान है। बहुत सारे फेसेस मिल जाते हैं जिसमें हम इसके फेस को चेंज कर सकते हैं और इस वॉच को आपको स्मार्ट वॉच स्मार्टफोन से कनेक्ट करना पड़ेगा अपने फ़ोन से ब्लूटूथ की मदद से। उसके बाद कनेक्ट होने के बाद तो भाई बिल्कुल ही ये मतलब
The next day.
अपने फ़ोन की मदद से हम इसमें बहुत सारे फेसेस डाउनलोड कर सकते हैं, मतलब बहुत सारे फेसेस हैं इसके अंदर, मैं दिखा देता हूँ। यहाँ हम हमको स्क्रॉल करना है और इसमें इतने सारे फेसेस हैं, जैसे ये गॉडजिला वाला मुझे सबसे बढ़िया लगा, किसी पे भी क्लिक करो सारे फ्री हैं, रिडीम हो जाता है तुरंत और ये वॉच के अंदर अप्लाई हो जाता है। और ये इस तरह से काफ़ी सारे फेसेस इसमें हम डाउनलोड कर सकते हैं, नए वाले भी हैं और पॉपुलर्स भी हैं। और देखिए एक बार लुक देखो इसका कितना ज़्यादा बेहतरीन लग रहा है। इसी ऐप की मदद से वॉच को पूरी तरह से कस्टमाइज़ कर सकते हो, पूरी इसकी सेटिंग्स चेंज कर सकते हो और उसकी जो भी सेटिंग्स है वो सब यहीं पर अवेलेबल हैं। इस वॉच में आपको I P sixty की रेटिंग मिल जाती है, मतलब बूंदा बांदी थोड़ा बहुत हमारा चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसके अंदर मल्टीपल स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं। स्पोर्ट्स मोड यानी कि जो फिटनेस वगैरह, आप इसमें blood pressure, oxygen, heart rate, heart beating और साइकिलिंग वगैरह, एंड आप यहाँ पर अपने स्टेप काउंट करवा सकते हैं, आप जो है स्लीप काउंट करवा सकते हैं, साइकिलिंग कर सकते हैं, जंपिंग, मतलब फिटनेस के लिए तो परफेक्ट है। और मैंने इसकी एक्यूरेसी देखी, काफ़ी ठीक ठाक है, तो फिटनेस के लिए तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। इस वॉच के अंदर इनबिल्ट स्पीकर है, तो आप इसमें डायरेक्टली अपना गाने सुन सकते हो, कोई सा भी गाना आप चलाओ, वीडियो वगैरह, एम पी थ्री कुछ भी। और कॉलिंग वॉच तो है ही, यानी कि किसी को भी नंबर डायल करो, चाहे इनकमिंग हो चाहे आउटगोइंग हो, आपके फ़ोन के कॉन्टैक्ट्स भी आ जाते हैं, तो किसी को भी कॉल मिला लो। कॉल के लिए बहुत ही परफेक्टली काम कर रही है, कॉल के लिए काफ़ी अच्छी आवाज़ भी आ रही है, तो मैं तो जा रहा हूँ कॉल करने। हेलो, देवी प्रसाद जी घर पर हैं?
हेलो। कूतरे साला देख के नंबर डायल कर।
और एक फीचर मुझे इस वॉच का बहुत पसंद आया, बीटी कैमरा का। सिंपली क्लिक करना है, फ़ोन का कैमरा ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है और सिर्फ शेक करके फोटोज़ जो है वो क्लिक हो जाती हैं, बैक कैमरे से भी और फ्रंट कैमरे से भी। बस फोटोज़, मतलब आप यहाँ पे वॉच की मदद से फोटोज़ को क्लिक करवा सकते हैं। और हमारे फ़ोन के WhatsApp, Messenger, Insta, Facebook, Twitter, Snapchat सबके मैसेज तुरंत इंस्टेंट दिखाती है वॉच, वो भी वाइब्रेशन मोटर के साथ, यानी कि बार बार फ़ोन को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और वॉच से ही आप फ़ोन को रिंग भी करवा सकते हैं। ओवरऑल लुक और बिल्ड क्वालिटी मुझे इसकी काफ़ी सही लगी। लिंक इसका मैंने डिस्क्रिप्शन में, आप भी एक बार जाकर देख सकते हैं। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।